नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jac board 10th 12th की परीक्षा रद्द होने की खबर फेक। झारखंड एकेडमिक बोर्ड यानी जैक की दसवीं और बारहवीं परीक्षा तिथि की घोषणा का लाखों छात्र छात्राएं इंतजार कर रहे हैं। कोरोना संक्रमण के कारण इस परीक्षा के होने या स्थगित तथा कैंसिल होने की अभी तक घोषणा नहीं की गई है, लेकिन इसी बीच इंटरनेट मीडिया पर एक नोटिस वायरल हो रहा है। इसमें परीक्षा के कैंसिल होने की बात कही गई है। यहाँ बता दें कि यह वायरल नोटिस फर्जी है। जैक यानी झारखंड बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा रद्द नहीं की गई है। इस संबंध में जैक के अध्यक्ष अरविंद कुमार ने कहा कि परीक्षा रद्द नहीं हुई है, अभी ऐसा निर्णय नहीं हुआ है। परीक्षा को लेकर सरकार का जो भी निर्देश आएगा जैक उसी के अनुसार आगे की प्रक्रिया शुरू करेगा। झारखंड में 13 से 15 जून के बीच तक मानसून प्रवेश कर सकता है। झारखंड में इस वर्ष सामान्य मानसून की संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान केंद्र रांची के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने गुरुवार को बताया कि 7 जून तक रांची सहित झारखंड के कई जिलों में बारिश की संभावना है। मौसम केंद्र की पूर्वानुमान रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के उत्तर पूर्व में देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज के अलावा झारखंड के मध्य रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में कई जगहों पर बारिश के आसार हैं। jharkhand police के सभी प्रशिक्षण संस्थान 15 जून तक रहेंगे बंद। jharkhand police के सभी प्रशिक्षण संस्थान 15 जून तक बंद रहेंगे। इससे संबंधित अधिसूचना आईजी प्रशिक्षण की ओर से गुरुवार को जारी किया गया है। आदेश में कहा गया है कि राज्य में संचालित सभी प्रकार के प्रशिक्षण को कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए 30 अप्रैल तक स्थगित करने का आदेश दिया गया था। कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति को देखते हुए राज्य के प्रशिक्षण संस्थानों में संचालित सभी प्रकार के प्रशिक्षण कार्यक्रम को 15 जून तक स्थगित रखने का आदेश दिया जाता है। कोरोना से बचाव को लेकर jharkhand police ने एहतियात के तौर पर यह निर्णय किया है। शिक्षा मंत्री से मिलकर निजी स्कूलों की मनमानी पर रोक लगाने की मांग। झारखंड पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष अजय राय ने राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मिलकर निजी स्कूलों की मनमानी पर रोक लगाने की मांग की है। राय ने शिक्षा मंत्री को एक ज्ञापन भी सौंपा। उन्होंने पत्र में शिक्षा मंत्री से आग्रह करते हुए कहा है कि पिछले साल की तरह इस साल भी वर्तमान सत्र 2021-22 में आदेश निर्गत करे कि निजी स्कूल ट्यूशन फीस के अलावा कहीं कोई दूसरा फीस नहीं ले। उन्होंने पत्र के माध्यम से मांग की है कि सभी निजी विद्यालय में झारखंड शिक्षा संशोधन अधिनियम 2017 को पूर्णतः लागू करवाए।
विदेश से ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाने पर रोक लगाने पर हाई कोर्ट ने केंद्र से मांगा जवाब। विदेशों से ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाने पर रोक लगाए जाने पर झारखंड हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार से जवाब तलब किया है। गुरुवार को कोरोना से जुड़े मामलों की सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने 17 जून तक केंद्र सरकार को जवाब दाखिल कर यह बताने को कहा है कि किस आधार पर रेड क्रॉस और अन्य संस्थाओं को सिलेंडर मंगाने पर छूट और राज्यों के मांगने पर रोक लगाई गई है। गुरुवार को सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता राजीव रंजन ने अदालत को बताया कि राज्य में ऑक्सीजन की कमी नहीं है, लेकिन सिलेंडर की कमी है। 14 जून के बाद बढ़ सकती है मिस सी से प्रभावित बच्चों की संख्या, 35 बच्चे भर्ती। कोरोना की तीसरी लहर से पहले बच्चों पर संकट मंडरा रहा है। बता दें, रांची के शिशु रोग विशेषज्ञ और रानी चिल्ड्रन अस्पताल के संचालक डॉक्टर I S Kumar के अनुसार मिस सी बीमारी से प्रभावित बच्चों की संख्या 14 जून के बाद बढ़ने की संभावना है। वर्तमान में प्रतिदिन पाँच से छः बच्चे ओपीडी में परामर्श के लिए आ रहे हैं। बता दें, रांची के तीन अस्पतालों में मिस सी से प्रभावित 35 बच्चे भर्ती हैं। इसमें 30 बच्चे रानी चिल्ड्रंस अस्पताल में, चार बच्चे बालपन अस्पताल में और एक हिल व्यू अस्पताल में भर्ती हैं। शिक्षक कर रहे कोविड ड्यूटी, किताब बांटने में दिक्कत। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों के घर घर जाकर पाठ्य पुस्तक पहुंचाने का निर्देश जारी कर दिया गया है, लेकिन स्कूलों के शिक्षक अभी भी कोविड ड्यूटी पर लगे हुए हैं। हर जिले में कंट्रोल रूम, कोविड अस्पताल, कोविड जांच केंद्र, वैक्सीनेशन सेंटर, पीडीएस दुकान से लेकर घर घर सर्वे करने का शिक्षक काम कर रहे हैं। ऐसे में जब स्कूल के शिक्षक कोविड ड्यूटी पर रहेंगे तो बच्चों के घर तक पाठ्यपुस्तक कौन बांटेगा। झारखंड के सभी सरकारी अस्पतालों में कोविड केयर विंग की स्थापना। झारखंड के सभी 24 जिलों में स्थित जिला सरकारी अस्पतालों में कोविड केयर विंग की स्थापना की जाएगी। इसे लेकर राज्य के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह की ओर से राज्य के सभी उपायुक्तों को निर्देश जारी किया गया है। जारी निर्देश में कहा गया है कि कोविड 19 बाद ठीक होने वाले कुछ मरीजों में खांसी, गले में खराश, सांस लेने में परेशानी, शरीर दर्द, थकान आदि कई लक्षण दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में कोविड से ठीक होने वाले रोगियों की समुचित देखभाल व उपचार जरूरी है। सभी जिला अस्पताल में एक एक चिकित्सीय परामर्श कक्ष, मानसिक रोग परामर्श कक्ष, फिजियोथेरेपी कक्ष के साथ पोस्ट कोविड केयर विंग की शुरुआत करें। झारखंड में ब्लैक फंगस के 12 नए मरीज, चार की मौत। झारखंड में ब्लैक फंगस ने धीरे धीरे पांव पसारना शुरू कर दिया है। बता दें, गुरुवार को राज्य के विभिन्न जिलों से ब्लैक फंगस के 12 नए मरीज मिले हैं, जबकि ब्लैक फंगस के चार मरीज की मौत हुई है। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने गुरुवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि झारखंड में ब्लैक फंगस के कुल 103 मामले सामने आए हैं।
भारत में एक लाख इकतीस हज़ार दो सौ अस्सी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख चालीस हज़ार सात सौ उन्नीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सोलह लाख इकतीस हज़ार चार सौ सत्ताईस है। भारत में दो लाख पाँच हज़ार सात सौ इकहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। रांची के बिरसा जैविक उद्यान में शिवा बाघ बीमार। भगवान बिरसा जैविक उद्यान चाकला के शिवा नामक बाघ दो दिनों से बीमार चल रहा है। बता दें, उद्यान के निदेशक यतेंद्र कुमार दास ने बताया कि शिवा नामक बाघ को बीमार रहने के कारण बुधवार की रात सूप दिया गया था। फिर गुरुवार को अचानक वह भोजन करना बंद कर दिया। लगातार शिवा का इलाज उद्यान के डॉक्टर ओम प्रकाश साहू की देखरेख में चल रहा था। रांची के नए सिटी डीएसपी दीपक कुमार। झारखंड सरकार ने गुरुवार को पाँच डीएसपी के ट्रांसफर पोस्टिंग की है। इसके तहत दीपक कुमार रांची के नए सिटी डीएसपी होंगे। वहीं विकास चंद्र श्रीवास्तव को रिसर्च सेंटर स्कूल रांची में पदस्थापित किया गया है। इस संबंध में गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने अधिसूचना जारी की है। जहरीली शराब पिलाकर 22 लोगों को मौत की नींद सुलाने वाला माफिया नरेश गिरफ्तार। वर्ष 2017 में जहरीली शराब पीने से हुई 22 लोगों की मौत मामले में फरार आरोपी शराब माफिया नरेश कुमार उर्फ नरेश सिंधिया उर्फ नरेश सिंघानिया उर्फ लाला को रांची की नामकुम पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, एसएसपी को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने जोरार स्थित घर से गिरफ्तार किया है। गढ़वा में भाकपा माओवादी संगठन से जुड़ी दो किशोरियों ने किया आत्मसमर्पण। सीआरपीएफ एक सौ बहत्तर बटालियन व गढ़वा पुलिस की पहल पर नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के दो नाबालिग किशोरियों ने गुरुवार को सरेंडर कर दिया। बता दें, दोनों किशोरी सोलह व सत्रह साल की हैं। एक करमडी थाना छिपादोहर जिला लातेहार की तथा दूसरी बहेरा खां थाना भंडरिया जिला गढ़वा की रहने वाली हैं। दोनों किशोरियों पिछले डेढ़ वर्ष से 25 लाख रुपए के इनामी भाकपा माओवादी कमांडर बिमल जी के दस्ते की सक्रिय सदस्य थी। झारखंड में स्वास्थ्य सर्वेक्षण में कोरोना से ज़्यादा बीपी शुगर के मरीज। कोरोना जांच को लेकर झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में चलाए जा रहे सघन स्वास्थ्य सर्वेक्षण में कोरोना से अधिक बीपी और शुगर के मरीज मिल रहे हैं और इनका आंकड़ा लाखों में है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा चलाए जा रहे इस विशेष अभियान के दौरान शुगर के एक लाख नौ हजार से अधिक मरीज मिले, जबकि ब्लड प्रेशर के एक लाख दो हजार से ज़्यादा, टीबी मरीजों की संख्या चौदह हजार से अधिक रही, जबकि कोरोना संक्रमित मरीज की संख्या सिर्फ आठ सौ ग्यारह रही। जल्द शुरू होगी रेलवे एनटीपीसी भर्ती प्रक्रिया। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन सुनीत शर्मा ने बताया है कि रेलवे की तरफ से ग्रुप डी की भर्ती के लिए एक लाख छियालीस हज़ार रिक्तियाँ निकाली गई थी। इसमें से चौंसठ हज़ार रिक्तियाँ तकनीकी श्रेणी में थी। इनमें से ज़्यादा चयनित कर्मचारी की ट्रेनिंग हो गई है। बता दें, पाँच हज़ार कर्मचारी की ट्रेनिंग का काम रुका हुआ है। जल्द ही इनकी ट्रेनिंग भी शुरू कर दी जाएगी। इसके अलावा एनटीपीसी श्रेणी के लिए भी अधिसूचना जारी की गई थी। छत्तीस हज़ार रिक्तियों के लिए सात चरण में परीक्षा होनी थी। इसके छह चरण की परीक्षा संपन्न कराई जा चुकी है। आखिरी चरण की परीक्षा मई व जून में होनी थी। यह परीक्षा कोरोना वायरस संक्रमण के कारण नहीं हो सकी।
रांची से मुंबई, सूरत, पुणे, बेंगलुरु जाने के लिए रेलवे चलाएगा स्पेशल ट्रेन। राजधानी रांची से मुंबई, सूरत, पुणे, बेंगलुरु और हैदराबाद जाने वालों की भीड़ बढ़ती जा रही है। इन शहरों के जाने वाले यात्रियों में सबसे ज़्यादा श्रमिक हैं। लोगों को ट्रेन में टिकट नहीं मिल रहा है, वेटिंग चल रहा है। इसे देखते हुए रेलवे ने रांची से इन नगरों के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने का ऐलान किया है। बता दें, रेलवे बोर्ड ने रांची रेल मंडल के अधिकारियों से इस संबंध में प्रस्ताव मांगा है। अंतर जिला और राज्य से बाहर जाने वाली बसों का परिचालन 10 तक बंद रहेगा। राज्य में लॉकडाउन की अवधि सात दिनों तक बढ़ाए जाने के आदेश के बाद अब परिवहन विभाग ने भी बसों के परिचालन पर रोक लगाने को लेकर आदेश जारी कर दिया है। जारी आदेश के अनुसार 10 जून की सुबह छह बजे तक राज्य में बसों का परिचालन पूरी तरह से बंद रहेगी, लेकिन औद्योगिक और खनन इकाइयों के कर्मियों के लिए बस का आवागमन जिला प्रशासन की अनुमति से हो सकेगा। सिविल कोर्ट के वकील आज से करेंगे न्यायिक कार्य। सिविल कोर्ट के अधिवक्तागण शुक्रवार से न्यायिक कार्य में हिस्सा लेंगे। बता दें, पिछले दिनों आरडीबीए की कार्यकारिणी समिति की बैठक में वर्चुअल तरीके से 4 जून से न्यायिक कार्य में हिस्सा लेने का निर्णय लिया गया था। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के कारण अधिवक्ता पिछले दो महीने से अपने आप को न्यायिक कार्य से दूर रखे हुए थे। स्थिति सामान्य तक अधिवक्ता वर्चुअल मोड में ही कार्य कर सकेंगे। अमेरिकन राइफल के साथ टीएसपीसी एरिया कमांडर गिरफ्तार। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के खिलाफ चतरा पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। बता दें, पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर टीएसपीसी के एरिया कमांडर एवं सेकेंड सुप्रीमो आक्रमण गंझू दस्ते का मास्टरमाइंड एरिया कमांडर नाथो गांझू उर्फ भागीरथी को हथियार सहित गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार नक्सली नाथो गांझू लावालंग थाना क्षेत्र के रतनाग टोला भुरकुंडवा का निवासी है। मनरेगा में 50 फीसदी कार्यों में महिलाओं की हिस्सेदारी। झारखंड के ग्रामीण विकास विभाग मनरेगा के सचिव मनीष रंजन ने बुधवार को राज्य के सभी बीडीओ को निर्देश जारी किया है। जारी निर्देश में मनरेगा में 50 फीसदी कार्यों में अब महिलाओं की हिस्सेदारी तय करने को कहा है। बता दें, राज्य में 24 जिलों में बासठ हजार नौ सौ तीन महिला मेट कार्यरत हैं, जबकि पैंतीस हजार नौ सौ इक्कीस पुरुष मेट हैं। महिलाओं की कुल भागीदारी तिरसठ पॉइंट सात फीसदी है। नीति आयोग की रैंकिंग में झारखंड निचले पायदान पर। भारत सरकार के नीति आयोग ने सतत विकास के लक्ष्यों पर अपनी 2020-21 की तीसरी रिपोर्ट गुरुवार को जारी कर दी है। इस बार की रिपोर्ट में झारखंड छप्पनवें स्थान पर रहा है, जबकि बिहार संतानवे स्थान पर है। बता दें, झारखंड के इस खराब प्रदर्शन पर मुख्यमंत्री hemant Soren के सचिव विनय कुमार चौबे ने गुरुवार को कहा है कि सरकार सतत विकास के लक्ष्यों पर रिपोर्ट जारी करती है। हम इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं, हमें और बेहतर करने की जरूरत है।
रूपा तिर्की मामला। साहिबगंज महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत की सीबीआई जांच कराने की मांग को लेकर गुरुवार को मानव श्रृंखला बनाई गई। बता दें, कई सामाजिक और स्वयंसेवी संगठनों ने अल्बर्ट एक्का चौक पर मानव श्रृंखला बनाकर रूपा तिर्की हत्याकांड की जांच कराने की मांग की गई। सैकड़ों की संख्या में महिला और पुरुष ने हाथों में तख्तियां लेकर रूपा के परिजनों को न्याय दिलाने की मांग को लेकर नारेबाजी की। धन्यवाद।